हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel doctor Sam's biology में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Endosymbiotic Theory. ये एक ऐसी थ्योरी है जो हमें ये बताती है हमारी जो सेल्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की सेल्स है, उसकी दो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनलीज जो है, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, उनकी उत्पत्ति, ओरिजिन कैसे हुआ। सो, ये थ्योरी दी गई लायन मर्गुलिस के द्वारा। लायन मर्गुलिस ने इस थ्योरी को दिया। ये थ्योरी क्या कहती है? ये थ्योरी हमें बताती है कैसे माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट उत्पन्न हुए, ओरिजिनेट हुए। तो यहां पे देखिए, ये एक सेल है, ये एनारोबिक यूकैरियोटिक सेल है। एनारोबिक मींस एक ऐसी सेल जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में काम करती है, उसका फूड ब्रेकडाउन ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है, और यूकैरियोटिक सेल है, that means nucleus present. तो इस सेल ने एक या 1.5 बिलियन ईयर अगो, इतने साल पहले, मतलब या तो एक या 1.5 बिलियन ईयर अगो, 5 बिलियन ईयर पहले, इतने साल पहले एक एरोबिक बैक्टीरिया को अपने अंदर एंगल्फ कर लिया, अपने अंदर ले लिया। ये एरोबिक बैक्टीरिया, इसको 1 टू 1.5 बिलियन ईयर अगो इसने क्या किया, इसको एंगल्फ कर लिया, तो इसको एंगल्फ कर लिया। अब ये इस सेल के अंदर है ये बैक्टीरिया, तो ये बैक्टीरिया क्या करेगा, ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में फूड का ब्रेकडाउन करेगा। अगर फूड का ब्रेकडाउन ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है तो कंप्लीट ब्रेकडाउन नहीं होता है, तो कंप्लीट एनर्जी नहीं मिलती है। और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है तो ज्यादा एटीपी मिलती है। तो अब इस सेल को ज्यादा एटीपी मिलने लगी, तो धीरे-धीरे ये बैक्टीरिया इसी सेल का पार्ट बनता चला गया और फाइनली ये इवोल्व हुआ माइटोकॉन्ड्रिया में। बाद में एवोल्यूशन होता रहा और टाइम के बाद, कुछ टाइम, काफी टाइम बाद ये माइटोकॉन्ड्रिया बन गया। तो अब ये सेल बाद में इसका इवोल्व हुआ, फर्दर एवोल्यूशन हुआ, ये प्रेजेंट डे Animal Cell बनी। अब यहां पे इस स्टेज पे इसने इंगल्फ किया हुआ है किसको, एरोबिक बैक्टीरियम को। एक बार और एंडोसाइटोसिस इवेंट हुआ, मतलब इस सेल ने, मतलब इस सेल की बहुत सी पॉपुलेशन थी, तो कुछ सेल्स इस, इसकी पॉपुलेशन में से कुछ सेल ने क्या किया, सियानोबैक्टीरिया, ऐसा बैक्टीरिया जो फोटोसिंथेसिस करता है, उसको क्या किया, उसको दोबारा से एंगल्फ कर लिया। तो सेकंड एंडोसाइटोसिस इवेंट हुआ, उसको एंगल्फ किया। अब ये इसके अंदर आ गया, तो ये क्या कर रहा है, फोटोसिंथेसिस कर रहा है। तो इस सेल को फूड मिल रहा है यहां से, क्योंकि ये अपना फूड प्रिपेयर कर रहा है इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, तो इस सेल को फूड मिल रहा है।
तो धीरे धीरे इसको शेल्टर मिल रहा है, यहाँ पे इसको भी, इसको भी शेल्टर मिला और यहाँ पे एटीपी मिल रहा है इस सेल को क्योंकि ब्रेक डाउन कर रहे हैं, तो फूड मिल रहा है। तो टाइम के साथ ये जो बैक्टीरिया है सियानोबैक्टीरिया, ये थ्रू एवोल्यूशन किसके अंदर चेंज हुआ, क्लोरोप्लास्ट में, और बाद में दिस, ये जो सेल है इवोल्व हुई प्रेजेंट डे प्लांट सेल। तो इस तरह से Endosymbiotic Theory से लायन मर्गुलिस ने बताया कि कैसे माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट का ओरिजिन हुआ, कैसे बने ये, कैसे इनका एवोल्यूशन हुआ। तो इनका एवोल्यूशन एंडोसाइटोसिस से हुआ। दो इवेंट हुए एंडोसाइटोसिस के। पहला इवेंट 1 टू 1.5 बिलियन ईयर अगो। पहला इवेंट में क्या एरोबिक बैक्टीरियम को एंगल्फ किया, एरोबिक बैक्टीरियम को एंगल्फ किया। ये एरोबिक बैक्टीरियम फिर धीरे धीरे क्या बन गया, माइटोकॉन्ड्रिया, और ये सेल जो बनी प्रेजेंट डे Animal Cell। फिर सेकंड एंडोसाइटोसिस इवेंट हुआ, यहां पे इस सेल ने, जिस सेल ने पहले एंगल्फ किया था एरोबिक बैक्टीरियम को, उसी सेल ने किसको एंगल्फ किया, सियानोबैक्टीरिया को अपने अंदर ले लिया। ये सियानोबैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस कर रहा है, धीरे धीरे इसी सेल का पार्ट बनता चला गया ये, और इसने अपनी काफी चीजें, अपना डीएनए लॉस्ट कर दिए। तो ये क्या बन गया, डिपेंडेंट हो गया इस पे, और धीरे धीरे ये किस क्या बन गया फिर क्लोरोप्लास्ट, और ये बनी फिर प्रेजेंट डे प्लांट सेल। तो ये आपकी Endosymbiotic Theory है।